कभी Calcutta के चहल पहल वाले शहर में Jagadish Chandra Bose नाम के एक तेजस्वी वैज्ञानिक रहते थे। उनका जीवन विज्ञान के चमत्कारों और जिज्ञासा की शक्ति का प्रमाण था। एक धूप की सुबह जैसे ही बोस Royal Botanic Garden की हरी भरी हरियाली से गुजरे, उन्होंने पौधों के एक समूह पर ठोकर खाई। उनमें से एक था Mimosa Pudica, एक नाजुक पौधा जिसे छूने पर इसकी पत्तियों को मोड़ने की उल्लेखनीय क्षमता के लिए जाना जाता है। इस अजीबोगरीब पौधे ने बोस को उलझन में डाल दिया। अपनी अतृप्त जिज्ञासा के साथ बोस ने Mimosa Pudica के रहस्यों को उजागर करने का फैसला किया। उनका मानना था कि जीवन के सबसे सरल रूपों में भी रहस्यों को खोजे जाने की प्रतीक्षा में रखा गया है। उन्होंने सावधानीपूर्वक अपने घर में एक छोटी प्रयोगशाला की स्थापना की और अपने प्रयोग शुरू किए। दिन प्रतिदिन बोस ने Mimosa Pudica का पालन किया। उन्होंने पता लगाया कि पौधे ने न केवल स्पर्श का जवाब दिया, बल्कि गर्मी, प्रकाश और यहां तक कि ध्वनि जैसे विभिन्न उत्तेजनाओं का भी जवाब दिया। वैज्ञानिक इस बात का और पता लगाने के लिए कृतसंकल्प थे। उन्होंने अद्वितीय परिशुद्धता के साथ पौधों की प्रतिक्रियाओं को मापने के लिए एक अद्वितीय उपकरण, Crescograph, का निर्माण किया। एक शाम अपनी प्रयोगशाला में देर से काम करते हुए बोस को एक विचार आया जो उनके प्रयोगों की गति को बदल देगा। उन्होंने सोचा कि क्या Mimosa Pudica संगीत का जवाब देगी। उत्तेजित होकर वह अपने violin को लैब में ले आया और मधुर धुन बजाने लगा। जैसे ही संगीत ने कमरे को भरा, कुछ असाधारण हुआ। Mimosa Pudica ने संगीत के साथ तालमेल बिठाते हुए जवाब देना शुरू कर दिया। इसके पत्ते नाचते गाते violin की लय में डोलते थे, मानो वे खूबसूरत सुरों से मुग्ध हो गए हों। बोस इस खोज से हैरान थे। इस रहस्योद्घाटन ने बोस के जीवन में एक महत्वपूर्ण क्षण को चिह्नित किया। उन्होंने न केवल यह साबित किया था कि पौधे बाहरी उत्तेजनाओं का जवाब दे सकते हैं, बल्कि यह भी दिखाया था कि जीवन उसके सभी रूपों में उसके आसपास की दुनिया से एक गहरा संबंध है। Mimosa Pudica के साथ उनके प्रयोगों ने पौधों के शरीर विज्ञान के अध्ययन की नींव रखी और पृथ्वी पर वैज्ञानिकों के जीवन को समझने के तरीके में क्रांति ला दी। प्राकृतिक दुनिया के रहस्यों को उजागर करने के लिए Jagadish Chandra Bose के समर्पण ने एक ऐसी विरासत का नेतृत्व किया जो वैज्ञानिकों और प्रकृति के प्रति उत्साही लोगों को समान रूप से प्रेरित करती रही है। उनका जीवन इस विचार के लिए एक वसीयतनामा था कि यहां तक कि छोटी से छोटी प्रतीत होता है कि सामान्य चीजें सबसे असाधारण रहस्यों को पकड़ डी एच सकती हैं। जैसे ही बोस ने अपनी वैज्ञानिक यात्रा को जारी रखा, उन्होंने दुनिया पर एक अमिट छाप छोड़ी, यह याद दिलाते हुए कि हम सभी को जीवन के चमत्कारों की खोज की प्रतीक्षा है, यहां तक कि सबसे सरल क्षणों और सबसे अप्रत्याशित स्थानों में भी।